हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आपके अपने ही चैनल Aap Ka Garden में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो इस खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट के बारे में है। इस खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट को हम मेक्सिकन पिटूनिया के नाम से जानते हैं। इस पर गर्मियों में फूल खिलते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर बता दूं कि जो एक्चुअल पिटूनिया का प्लांट होता है, इससे उसका कोई लेना देना नहीं है। वो एक विंटर फ्लावरिंग प्लांट है और ये गर्मियों में फ्लावरिंग करता है। हाँ, इसके जो फूलों की शेप है, शायद इसी वजह से इसे भी पिटूनिया के नाम से जानते हैं, मतलब मैक्सिकन पिटूनिया। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको इसी मैक्सिकन पिटूनिया प्लांट की care के बारे में सारी गाइडेंस दूंगी, इसलिए मेरी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। फ्रेंड्स, ये मैक्सिकन पिटूनिया का जो प्लांट है, ये एवरग्रीन और पेरिनियल प्लांट है। पेरिनियल का मतलब होता है कि मतलब ये कई सालों तक चलता रहता है। फ्रेंड्स, ये तो मैं बता ही चुकी हूँ कि ये summer flowering plant है और हमारे यहाँ पर जो गर्मियाँ होती हैं वो काफ़ी लंबी होती हैं। मार्च से लेकर सितंबर अक्टूबर तक इस पर फ्लावरिंग होती रहती है। फ्रेंड्स, इसमें कई वैरायटी आती हैं, मतलब कुछ तो कम हाइट वाली वैरायटी होती हैं और कुछ जिनकी स्टेम बहुत लंबी होती है वो होती हैं। तो ये कम हाइट वाली वैरायटी है। इस वैरायटी का पौधा मुश्किल से एक फुट का ही हो पाता है और जो दूसरी वैरायटी होती है वो तीन फुट की हाइट तक हो जाता है। फ्रेंड्स, यहाँ पर बता दूं कि ये मैक्सिकन पिटूनिया का जो प्लांट है बहुत ही हार्डी प्लांट होता है। ये कैसी भी मिट्टी में Grow हो सकता है। इसकी ग्रोथ ज़मीन में भी और पॉट में भी बहुत अच्छी होती है। और फ्रेंड्स, ये इसकी जो स्टेम है, इसकी कटिंग से और सीड से बहुत आसानी से Grow किया जा सकता है। अगर आपको जल्दी प्लांट तैयार करना है तो आप बस इसकी एक स्टेम कटिंग करके लगा दो, चाहे छोटी सी स्टेम क्यों ना हो, वो भी बहुत जल्दी Grow हो जाती है। फ्रेंड्स, यहाँ पर बता दूं कि ये मैक्सिकन पिटूनिया तीन कलर में मिलता है, मतलब इसके फूल तीन कलर के होते हैं। जैसे ये मेरे पास है पिंक कलर का और इसके अलावा वाइट कलर का और पर्पल कलर के फूलों वाला भी मिलता है। तीनों ही कलर के प्लांट बहुत सुंदर लगते हैं और जब इन पर एक साथ इतने सारे फूल खिलते हैं तो और भी सुंदर लगते हैं। ये देखिए, मेरे इस प्लांट पर कितनी सारी कलियां बनी हुई हैं और काफ़ी सारे फूल भी खिले हुए हैं। अच्छा फ्रेंड्स, इस प्लांट की एक ही मतलब मुझे ख़राब बात लगती है कि जैसे पोर्टुलाका का जो फूल होता है वो भी कुछ ही घंटे में मुरझाने लगता है और ये मैक्सिकन पिटूनिया का फूल भी कुछ ही घंटों का होता है, मतलब सुबह खिलता है, दोपहर के बाद तक ये मुरझाकर ब्राउन पड़ जाता है। मुझे तो इसके फूलों के साथ साथ इसकी जो ये लीव्स है ये भी बहुत अट्रैक्टिव लगती है। एक तो डार्क ग्रीन कलर जो है इनका बहुत ही प्यारा है और ये इतनी ज़्यादा घनी है कि इनसे प्लांट बहुत भरा भरा लगता है।
अच्छा फ्रेंड्स, अब बात करते हैं सनलाइट की। तो ये मैक्सिकन पिटूनिया का जो प्लांट है, ये फुल सनलाइट का प्लांट है, पर मई जून में बहुत ज़्यादा हीट होती है सनलाइट में, तो इन दो महीनों में आप इसे नेट के नीचे रखें या फिर ऐसी जगह रखें जहां तीन चार घंटे की फुल सनलाइट के बाद शेड हो जाती हो। अच्छा, वाटरिंग की बात करें तो अगर आपने ये प्लांट ज़मीन में लगा रखा है तो एक टाइम पानी देने से भी काम चल जाता है, पर अगर गमले में लगा हुआ है तो आप इसे दोनों टाइम पानी दें। मैंने ऑब्ज़र्व किया है कि इसके गमले की मिट्टी बहुत जल्दी ड्राई हो जाती है, तो मई जून के महीने में आप इसे दो बार पानी ज़रूर दें और जैसे ही रेनी सीज़न आ जाए और उसके बाद विंटर में आप इसे एक टाइम पानी दे सकते हैं। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं फर्टिलाइज़र की। तो ये मैंने आपको बताया ही है कि ये बहुत ही हार्डी प्लांट है, ये कैसी भी कंडीशन में Grow हो सकता है, कैसी भी मिट्टी में Grow हो सकता है। इसी तरह इसे बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, पर आप चाहते हैं कि बहुत ज़्यादा हेल्दी रहे प्लांट तो इसे सीज़न के शुरू में, जैसे ही मतलब आप गमले में लगाते हैं या फिर ज़मीन में इसको लगाते हैं, तब आप इसे फर्टिलाइज़र लगाएं और सीज़न के बीच में भी आप इसे एक बार फर्टिलाइज़र लगा सकते हैं। और फर्टिलाइज़र आप कोई भी लगा दें, चाहे काउ मैन्योर लगा दें, वर्मी कंपोस्ट या केमिकल फर्टिलाइज़र भी इसके लिए ठीक रहता है। अच्छा फ्रेंड्स, इसके प्रोपोगेशन के बारे में भी मैंने बता ही दिया है कि ये कटिंग से और सीड से बहुत आसानी से Grow हो जाता है। तो जब ये इसके जो फूल हैं सूख जाते हैं, उसके नीचे सीड पॉड बन जाता है और कुछ ही दिनों में उसमें सीड तैयार हो जाता है। वैसे तो इसका जो फूल है वो कुछ ही घंटों में सूख जाता है और ब्राउन पड़ जाता है। देखिए जैसे ये है, ये कल का फूल है जो सूख गया है। इसके बाद जो नीचे वाला हिस्सा बच जाता है इसका, जहाँ ये फूल लगा था वहाँ सीड पॉड बन जाता है। सीड पॉड में कुछ ही दिनों में सीड तैयार हो जाता है। अगर आपको सीड चाहिए तो आप उन सीड्स को चुनकर संभाल कर रख लें, नहीं तो ये सीड अपने आप नीचे गिर जाते हैं और कभी-कभी उड़कर दूर भी चले जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी अपने मेक्सिकन पिटूनिया की इसी तरह देखभाल करके उस पर ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग ले सकते हैं। फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आप सबके लिए बहुत यूज़फुल होगी। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और कुछ पूछना है तो कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि अच्छी अच्छी वीडियोस आपको मिलती रहें। Thank you viewers, आपका दिन शुभ हो।